अफ्रीका और मध्य पूर्व के सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश मिस्र। यह कहानी उसी मिस्र की है जहां के राष्ट्रपति को बेरहमी से और चारों तरफ सुरक्षा होने के बावजूद मारा गया था। इस राष्ट्रपति का नाम है मोहम्मद अनवर सादात। वह मिस्र के तीसरे राष्ट्रपति थे। उन्नीस सौ सत्तर में जब वो राष्ट्रपति बने तो किसी को भी नहीं लगा कि वह ज्यादा दिन तक इस पद पर टिकेंगे, लेकिन वह करीब ग्यारह साल तक राष्ट्रपति के पद पर रहे। छह अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यासी को उनकी हत्या हो गई थी। कहा जाता है कि उन्होंने अपनी ही डेथ वारंट पर साइन कर दिया था। इसके पीछे एक कहानी है, इसलिए जानते हैं इसके बारे में। दरअसल इजराइल के साथ मिस्र को लड़ते करीब पच्चीस साल हो चुके थे, लेकिन चूंकि अनवर सादात की अलग सोच थी, वो मिस्र की अर्थव्यवस्था को सुधारना चाहते थे और इजराइल से लड़ाई खत्म करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने इजराइल की तरह दोस्ती का हाथ बढ़ाया। लेकिन कुछ लोगों को यह बात पसंद नहीं आई। कट्टरपंथी समूह ने मिस्र की सेना में भी सेंध लगा दी और कई जवानों और अफसरों को अपनी तरफ मिला लिया। इसके बाद उन्होंने प्लान बनाया राष्ट्रपति अनवर सादात की हत्या का और इसके लिए छह अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यासी का दिन चुना गया। इस दिन मिस्र का विजय परेड दिवस भी होता है। चूंकि आमतौर पर राष्ट्रपति अनवर सादात किसी भी कार्यक्रम में जाते थे तो बुलेट प्रूफ जैकेट पहनकर जरूर जाते थे, लेकिन विजय परेड में जाने के लिए उन्होंने जानबूझकर बुलेट प्रूफ जैकेट नहीं पहनी। इसके पीछे वजह ये बताई जाती है कि उन्होंने परेड में भाग लेने के लिए इंग्लैंड के एक दर्जी से अपनी ड्रेस सिलवाई थी और वो नहीं चाहते थे कि बुलेट प्रूफ जैकेट की वजह से उनके ड्रेस की शक्ल बिगड़ जाए और वो मोटे दिखे। राष्ट्रपति अनवर सादात बिना बुलेट प्रूफ जैकेट पहने ही परेड में चले गए। वहां कई देशों के मेहमान आए हुए थे, साथ ही मिस्र की सभी सेनाओं के प्रमुख भी बैठे हुए थे। राष्ट्रपति के चारों तरफ सुरक्षाकर्मी मौजूद थे। परेड शुरू हुआ। पहले लड़ाकू विमानों का करतब चला, फिर परेड ग्राउंड पर तोप आने वाले थे, लेकिन इस बीच अचानक परेड ग्राउंड में कुछ ट्रक आ गए। ट्रक भी परेड का ही हिस्सा थे, लेकिन उन्हें बाद में आना था। हालांकि उस समय किसी को भी इस बात की भनक नहीं थी कि हो क्या रहा है। परेड ग्राउंड में सभी ट्रक अपने रूट पर चलने लगे, लेकिन तभी एक ट्रक राष्ट्रपति की ओर मुड़ गया। इस पर किसी को कोई शक नहीं हुआ, क्योंकि लोगों को लगा कि शायद यह भी परेड का ही हिस्सा हो। इसी बीच अचानक ट्रक से किसी ने राष्ट्रपति की तरफ गोले दागे और तभी लेफ्टिनेंट खालिद इस्लाम बोली सहित करीब पंद्रह हथियार बंद लोग ट्रक से उतरे और गोलियां बरसाते हुए राष्ट्रपति की तरफ बढ़ने लगे। जब तक सुरक्षाकर्मी हरकत में आते तब तक राष्ट्रपति अनवर सदात गोलियों से छलनी हो चुके थे। बाद में उन्हें अस्पताल ले जाया गया, जहां उन्हें डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दी। राष्ट्रपति की हत्या में शामिल लेफ्टिनेंट खालिद को मौके पर ही सुरक्षा कर्मियों ने पकड़ लिया और उससे पूछताछ की गई कि इस घटना के पीछे कौन कौन लोग शामिल थे। खालिद से यह कहकर पूछताछ की जा रही थी कि राष्ट्रपति अनवर सदात अभी जिंदा हैं। इस पर खालिद ने बताया कि मैंने खुद उन पर चौंतीस गोलियां दागी थी, उनका बचना नामुमकिन है। यह घटना आज भी दुनिया की सबसे सनसनीखेज घटनाओं में से एक है। यह घटना आज भी दुनिया की सबसे सनसनीखेज घटनाओं में एक है।